I once again welcome you all to Awakening Classes. Indian polity की लेक्चर सीरीज चल रही है। आज हम directive principles of state policy के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, जो कि पार्ट फोर्थ में है indian constitution. देखो, पार्ट फर्स्ट में हमने क्या पढ़ा? पार्ट फर्स्ट में हमने पढ़ा यूनियन एंड इट्स टेरिटरीज के बारे में, जिसमें आर्टिकल वन से फोर तक था, ठीक है। फिर हमने पार्ट सेकंड में सिटीजनशिप देखा। सिटीजनशिप में आर्टिकल कहाँ से कहाँ तक थे? पाँच से ग्यारह तक। आपको थोड़ा ये आइडिया होना चाहिए कि पेपर में पूछ भी लेते हैं इस पार्ट में ये आर्टिकल कौन से पार्ट में है या इस पार्ट का क्या नाम है। तो फिर हमने थर्ड पार्ट पढ़ा फंडामेंटल राइट्स, तो काफ़ी लेक्चर्स लग गए फंडामेंटल राइट्स, और ये थे बारह से पैंतीस तक। आज जो है छत्तीस से इक्यावन तक जो हम कवर कर रहे हैं वो हम कर रहे हैं क्या? Directive principle of state policy. तो देखो, directive principle of state policy होते क्या हैं पहले ये समझो। डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स मतलब ये कुछ प्रिंसिपल्स हैं, ठीक है, जो डायरेक्ट किए जा रहे हैं स्टेट को। मतलब देखो होता क्या है बेसिकली, इसको ऐसे समझो, एक स्टेट है ना हमारी, स्टेट में क्या क्या आता है? स्टेट में फंडामेंटल राइट्स के टाइम आपको बताया भी था, स्टेट की डेफिनेशन यहाँ पर भी सेम है। स्टेट क्या होती है? कोई भी legislative body, executive body, local body, ये सारी स्टेट में आते हैं जो लॉज फ्रेम करते हैं। तो ये जो स्टेट जब लॉज बना रही होगी, उन्होंने कुछ प्रिंसिपल्स को ध्यान में रखना है, कुछ आइडियाज़ को ध्यान में रखना है, उन्हीं को बोलते हैं DPSP. देखो जैसे सपोज करो पार्लियामेंट कोई लॉ बना रही है, तो लॉ बनाते वक्त उन्होंने इन चीज़ों को ध्यान में रखना है। ये कुछ ऐसे रूल्स हैं, ऐसे प्रिंसिपल्स हैं जिनको लॉ बनाते वक्त या कोई भी पॉलिसी बनाते वक्त जब एक स्टेट बना रही होगी उसको ध्यान में रखना है। इनको हम क्या बोलते हैं? डायरेक्टिव प्रिंसिपल। अब ये कैसी कैसे होंगे प्रिंसिपल्स, कैसे होंगे? ये प्रिंसिपल इस तरह से हैं कि जैसे हमारी सोसाइटी में, जैसे हमें पता है ना, इकोनॉमिक बैकवर्डनेस है या सोशल बैकवर्डनेस है, तो उसको ठीक करना है तो उसके बारे में दिया होगा। फिर इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करना चाहिए तो उसके बारे में लिखा होगा। फिर जुडिशरी सबको एक्सेसिबल हो, लीगल सबको अथॉरिटी मिले, फ्री मिले, उसके लिए जैसे लीगल सर्विस अथॉरिटी वगैरह बनाई गई है। तो ऐसी चीज़ों के बारे में यहाँ पर लिखा गया है ताकि एक सोशल और इकोनॉमिक वेलफेयर हो लोगों का। तो कुछ ऐसे प्रिंसिपल बताए गए हैं। जब आप देखोगे ना आर्टिकल्स इसमें जो आते हैं तो आपको खुद समझ आ जाएगा ये प्रिंसिपल्स है कैसे। इनका जो आइडिया है ना वो आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया, आयरलैंड के कॉन्स्टिट्यूशन ने, जिसने खुद कहाँ से लिया हुआ है? स्पेनिश कॉन्स्टिट्यूशन, स्पेन से, ठीक है। इनको डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने बोला था novel features of Indian constitution. देखो फंडामेंटल राइट्स क्या प्रोवाइड करते थे, मैंने आपको जब पढ़ाया था, ये पॉलिटिकल डेमोक्रेसी का कंसेप्ट प्रोवाइड करते हैं, पॉलिटिकल डेमोक्रेसी। और DPSP क्या प्रोवाइड करते हैं? सोशल और इकोनॉमिक डेमोक्रेसी, मतलब सोशली सोसाइटी को उठाना है, बैकवर्डनेस को हटाना है, सोशल जो बैकवर्डनेस है जैसे एस सी एस टी हो गया, और इकोनॉमिक बैकवर्डनेस को भी ठीक करना है ताकि इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो वेल्थ की, बहुत गरीब लोग भी ना रह जाएं और बहुत अमीर भी ना हो जाए, एक मिडल मेंटेन रहे, उसको बोलते हैं इकोनॉमिक जो है डेमोक्रेसी। इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन है वो बनाता है DPSP, और पॉलिटिकल डेमोक्रेसी क्या बनाता है? Fundamental rights. और अगर हम फंडामेंटल राइट्स और DPSP को मिला देना, वही हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की फिलॉसफी है। तो मेन हमारा कॉन्स्टिट्यूशन की फिलॉसफी क्या है? Fundamental rights plus DPSP.
हमारे जो DPSPs हैं, डायरेक्टिव प्रिंसिपल स्टेट पॉलिसी, वो किससे मिलते हैं? जैसे fundamental rights bill of rights से मिलते थे ना यूएस के, इसी तरह जो हमारी DPSPs हैं वो मिलती हैं instrument of instructions government of India act 1935 में। देखो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में एक चीज एक्सप्लेन की गई थी, instrument of instruction. Instrument of instruction होते क्या थे? देखो इंडिया में क्या होते थे, गवर्नर्स ब्रिटिश के, और उनके ऊपर कौन बैठी हुई थी? ब्रिटिश गवर्नमेंट लंदन में। वो लंदन से ब्रिटिश गवर्नमेंट इंस्ट्रक्शन देती थी इन गवर्नर को कि आप ऐसे लॉज बनाओ, ठीक है, इसी को बोलते हैं इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शन। इसी तरह हमारे DPSP एक तरह की इंस्ट्रक्शन है किसको? स्टेट को। तो स्टेट में लेजिस्लेटिव भी आ जाती है जो लॉज बनाने वाले हैं, और एग्जीक्यूटिव भी आ जाते हैं जो लॉ को एग्जीक्यूट करते हैं, जैसे कैबिनेट मिनिस्टर। तो ये यहाँ पर भी इंस्ट्रक्शन दी जा रही है स्टेट को कि आपने कैसे लॉज बनाने हैं, कैसे पॉलिसीज बनानी है। और ये कौन से कंसेप्ट को प्रमोट करती है? कंसेप्ट ऑफ वेलफेयर स्टेट। तो ये पेपर में क्वेश्चन आता है, मतलब हर एक एग्जाम में ये क्वेश्चन आता ही है, which part of Indian constitution promote the concept of welfare state. इसका आंसर है DPSP. अब आपको वेलफेयर स्टेट समझ, सिर्फ आपको पेपर क्वालिफाई नहीं करना, आपको ये भी पता होना चाहिए ये है क्या। वेलफेयर स्टेट एक इस तरह का गवर्नेंस मॉडल होता है जिसमें स्टेट जो है ना वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है लोगों की सोशल और इकोनॉमिक कंडीशंस को इम्प्रूव करने में, ठीक है। जैसे अगर कोई सोशली बैकवर्ड है, जैसे कोई कास्ट है वो सोशली बैकवर्ड है, कोई रीजन है वो सोशली बैकवर्ड है, तो उसको ऊपर उठाना, अगर कोई पॉवर्टी है उसको ख़त्म करना, हेल्थ को इम्प्रूव करना, एजुकेशन को इम्प्रूव करना, तो ऐसी जो स्टेट होती है ना उसको बोलते हैं वेलफेयर स्टेट, ठीक है। एक होती है पुलिस स्टेट। पुलिस स्टेट होती है जो सिर्फ लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना और कुछ नहीं करना, ठीक है, देश को बचाना बाहर से कोई ना करे, ये होता है सिर्फ पुलिस स्टेट। ये एक नैरो कंसेप्ट है। वेलफेयर स्टेट में होता है देश को तो बचाना ही बचाना है, प्लस लोगों का वेलफेयर भी करना, ठीक है। तो वेलफेयर स्टेट का कंसेप्ट DPSP से आता है। और ये किसको प्रमोट करते हैं? इकोनॉमिक एंड सोशल डेमोक्रेसी को। ये मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दी। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, क्या फंडामेंटल राइट जस्टिसिएबल होते हैं? भाई होते हैं। आपने पढ़ा है कि अगर आपका फंडामेंटल राइट वायलेट होता है तो आप चले जाते हो कोर्ट में इन्फोर्स करवाने के लिए, लेकिन हमारी DPSP इज नॉन जस्टिसिएबल। अगर ये कोई फॉलो नहीं कर रही है स्टेट तो आप कोर्ट में नहीं जा सकते इनको इन्फोर्स करवाने के लिए। बट हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कल हम जब पढ़ेंगे ना अमेंडमेंट्स जो हुए हैं कॉन्स्टिट्यूशन में, DPSP और फंडामेंटल राइट्स के बीच में हमेशा एक कन्फ्लिक्ट रहता है, DPSP वर्सेस फंडामेंटल राइट। जैसे होता है ना बीजेपी वर्सेस कांग्रेस, वहाँ पर यहाँ पर भी चलता है एक पॉलिटी में DPSP वर्सेस फंडामेंटल राइट। उसमें हम देखेंगे इन दोनों के बीच में क्या क्या चीज़ें हैं और हमारे सुप्रीम कोर्ट ने टाइम टू टाइम किसको प्रेफरेंस दी और कैसे इन दोनों के बीच में एक बैलेंस मेंटेन करके चला जाता है। तो हमारे लेकिन अभी तक आप इतना याद रखो कि हमारे जो DPSP है वो नॉन जस्टिसेबल है, मतलब अगर ये कोई स्टेट फॉलो नहीं कर रही है तो आप कोर्ट में नहीं जा सकते कि ये इन्फोर्स नहीं हो, ठीक है।
This is all about quick digest. अब आप थोड़ा अपना ब्राइटनेस बढ़ा लेना जो भी आप यूज़ कर रहे हो फ़ोन और लैपटॉप, क्योंकि ये जो पिक्चर है बेसिकली इसको इतना टाइप करना पड़ता, मेरे पास इतना टाइम था नहीं तो मैंने ये पेस्ट ही कर दिया क्योंकि मुझे समझाने तो यहीं से है मेन आर्टिकल्स। और ये मैंने लिया है लक्ष्मीकांत से। देखो कोई भी सोर्स जो मैं उठाता हूँ ना तो वो ऑथेंटिक ही है, आप उस पर कम्प्लीटली रिलाई कर सकते हैं, ऐसे किसी भी बुक से मैं नहीं पढ़ाता। तो ये लक्ष्मीकांत से मैंने लिया पिक्चर। देखो यहाँ पर सारे आर्टिकल्स हैं 36 से लेके 51, सभी आपको याद नहीं रखने और ना ही आपसे होंगे। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो आर मार्क किए हुए हैं वैसे ही मैंने भी यही प्रिपेयर किए हुए हैं, तो आप कर सकते हो। आर इसलिए किए हैं, मेरा नाम इसी अल्फ़ाबेट से है। तो सबसे पहले 36 आर्टिकल डेफिनेशन ऑफ स्टेट, 36 आर्टिकल से स्टेट को डिफाइन कर। देखो मैं हाईलाइट ले लेता हूँ, पेन से करूँगा तो ठीक है। तो 36 आर्टिकल देता है डेफिनेशन ऑफ स्टेट, स्टेट को डिफाइन करता है। तो स्टेट की डेफिनेशन जो फंडामेंटल राइट्स में थी वही यहाँ पर है, कोई डिफरेंस नहीं है। तो अगर आपको फंडामेंटल राइट्स की पता थी, फंडामेंटल राइट्स में पार्लियामेंट भी आ जाता है, एग्जीक्यूटिव अथॉरिटीज़ भी आ जाती हैं, लोकल बॉडीज़ भी आ जाती हैं, तो स्टेट में भी यहीं पर सारा सेम है। 37 आर्टिकल कहता है, 37 आर्टिकल बेसिकली बताता है नेचर और सिग्निफिकेंस ऑफ DPSP के। DPSP जो हमारे हैं उनका क्या नेचर है और उनकी इंपॉर्टेंस क्या है, इसके बारे में बताता है। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए। 38 article, state to secure a social order for the promotion of welfare of people. लोगों के वेलफेयर को प्रमोट करने के लिए स्टेट को काम करना चाहिए। अब लोगों के वेलफेयर को प्रमोट करने के लिए स्टेट क्या करेगी? देखो स्टेट क्या करेगी, स्टेट जस्टिस प्रोवाइड करेगी लोगों को, ठीक है। वो जस्टिस तीनों तरह की होगी, सोशल भी होगी, इकोनॉमिक भी होगी और पॉलिटिकल, ठीक है। बेसिकली ये ये कंसेप्ट बेसिकली ये कंसेप्ट ये बताता है कि हमें लोगों के वेलफेयर को, 38 आर्टिकल ये बोलता है कि लोगों के वेलफेयर को बढ़ाने के लिए हमें उनको इकोनॉमिक, सोशल और पॉलिटिकल जस्टिस प्रोवाइड करनी है और उनमें इनइक्वालिटीज़ को कम करना है, चाहे वो सोशल इनइक्वालिटी हो, चाहे वो इकोनॉमिक इनइक्वालिटी हो, पॉलिटिकल इनइक्वालिटी हो, उसको कम करना है। 39 कहता है, 39 में इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं। 39 आर्टिकल में बहुत सारे आर्टिकल्स आते हैं, 39 A B C D F G H ऐसे आते हैं, लेकिन 39 बी सी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जो हम कल अमेंडमेंट्स में भी पढ़ेंगे और इसमें इंपॉर्टेंट है। बेसिकली 39 बी सी ये बोलता है कि जो वेल्थ है ना, लोग पैसा है जो देश में, उसकी इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन करने की स्टेट को पॉलिसीज बनानी चाहिए। मतलब कि जो पैसा है वो ना, ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो कुछ ही मतलब 10-20 गिने चुने लोग हैं जिनके पास काफ़ी ज़्यादा पैसा है और बाकी सारे गरीब बैठे हैं, बट ऐसा नहीं करना। हमें ये कोशिश करनी है कि जितने भी वेल्थ हैं वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो, हमारे कंट्री के जितने भी रिसोर्सेज हैं वो भी इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो। ये नहीं हो कि एक कोई रिसोर्स है वो सिर्फ एक रीजन को ही मिले और दूसरे रीजन में उसका फ़ायदा ही ना हो, तो ऐसा भी नहीं करना। तो 39 बेसिकली यही प्रमोट करता है कि जो रिसोर्सेज हैं उनको इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो, वेल्थ जो है वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो लोगों में। 39 ए, ठीक है, ये कैपिटल ए है। थर्टी नाइन ए बोलता है equal justice and free legal aid. देखो इसको पहले ही कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं था, इसको फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट में ऐड किया गया था। ये ये प्रोवाइड करता है कि लोगों को इक्वल जस्टिस मिले सबको और फ्री लीगल एड। मतलब देखो ना, अब सबको हाई कोर्ट या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जाने के पैसे नहीं होते, केसेस कितने लंबे लंबे चलते हैं, एडवोकेट्स कितने ले लेते हैं, तो मतलब लेकिन फ्री लीगल एड प्रोवाइड की जाए लोगों को ताकि लोग अपना केस लड़ सकें। इसके लिए लीगल सर्विस अथॉरिटी बनाई गई, तो national legal service authority act एक आया था, उसके तहत बनाई गई थी। तो ये आर्टिकल थर्टी नाइन है, ये इंपॉर्टेंट है। Forty organisation of village panchayat, village में पंचायत होनी चाहिए, तो इसी DPSP की हेल्प से बाद में सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हुई, सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट में विलेज पंचायत को लाया गया, ठीक है। Forty one is not very important, right to work, to educate and to public assistant in certain cases में लोगों राइट टू वर्क मिले, राइट टू एजुकेशन मिले लोगों को, ठीक है, ये है। Provision for just and humane condition of work and maternity relief. देखो ये कुछ मतलब समझ लो आप वर्कर्स के लिए है कि उन उनके साथ जस्टिस और ह्यूमन कंडीशन, मतलब ह्यूमन कंडीशन का मतलब होता है कि ह्यूमैनिटी के साथ ट्रीट किया जाए वर्क और मैटरनिटी रिलीफ में, ठीक है। Forty third living wage for workers, ये डिफाइन करता है कि वर्कर्स को लिविंग वेज मिलनी चाहिए। अब देखो लिविंग वेज क्या होता है, एक होती है मिनिमम वेज। देखो एक कंसेप्ट होता है मिनिमम वेज। मिनिमम वेज क्या होता है? मिनिमम वेज होता है सिर्फ आपको उतना मिल जाए खाने पीने के लिए और रहने के लिए, वो होती है मिनिमम वेज। लिविंग वेज क्या होती है? मिनिमम वेज तो मिलनी ही चाहिए वर्कर्स को, प्लस उनको हेल्थ, अच्छी हेल्थ कंडीशन भी मिलनी चाहिए, उनको एजुकेशन भी मिलनी चाहिए, ठीक है। ये कुछ चीज़ें भी इसमें ऐड हो जाती हैं जब मिनिमम वेज में, तो वो बन जाती है लिविंग वेज। तो ये आर्टिकल 43 से डील कर, ठीक है। 43 ए भी बाद में ऐड हुआ है, तो ये बताता है कि participation of workers in management of industry, किस तरह से वर्कर्स इंडस्ट्रीज के मैनेजमेंट में काम करेंगे। 43 B important article, promotion of cooperative societies, cooperative society को प्रमोट किया जाए। ये कब ऐड की गई थी? 97 में, आपको एक बार बता भी चुका हूँ, 97 अमेंडमेंट हुई थी 2011 में, इसमें कोऑपरेटिव सोसाइटीज बनाई गई थी और उसी टाइम यहाँ पर एक DPSP भी ऐड की गई। मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल 40 और 44 मोस्ट इंपॉर्टेंट है। 44 कहता है uniform civil code for citizen. देखो ये ना यूनिफॉर्म सिविल कोड रोज न्यूज में होता है, मैं थोड़ा बता देता हूँ ये यूनिफॉर्म सिविल कोड क्या होता है। देखो यूनिफॉर्म होता है एक जैसा सिविल कोड, ठीक है, एक होता है सिविल लॉज, एक होता है क्रिमिनल लॉज। क्रिमिनल लॉज तो क्राइम रिलेटेड हो गए, सिविल लॉज होते हैं बेसिकली देखो हमारे जैसे प्रॉपर्टी रिलेटेड राइट्स हो गए, ये सिविल कोर्ट्स में आते हैं, जैसे मैरिजेज रिलेटेड हो गए। तो यूनिफॉर्म सिविल कोड मतलब देश में एक जैसा लॉ होना चाहिए कस्टम के रिलेटेड, ठीक है, हमारे रिलीजन के रिलेटेड जैसे हो गया, हमारी शादियों के रिलेटेड, मैरिज, डाइवोर्स के रिलेटेड। यूनिफॉर्म सिविल लॉ ये कहता है कि हमारे देश में एक जैसा लॉ होना चाहिए। क्या ऐसा होता है? नहीं।
हिंदूज में अलग है, हिंदू सक्सेशन एक्ट चलता है, हिंदू मैरिज एक्ट अलग है, हिंदू डाइवोर्स एक्ट अलग है, मुस्लिम में शरिया लॉ चलता है, पारसीज में पारसीज अलग एक्ट है, सिख में अलग एक्ट है। तो हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है ना वो बोलता है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड होना चाहिए सभी सिटीजन्स के लिए, बट ये ना तो आज तक इम्प्लीमेंट हुआ है। इसके लिए अभी रिसेंट एक बिल भी आया है पार्लियामेंट में, लेकिन अभी कुछ इतना काम हो नहीं रहा है। होता क्या है ना, देखो बहुत मुश्किल है ये काम करना, यूनिफॉर्म सिविल कोड लाना। अभी देखो हिंदुस्तान मल्टी रिलीजियस कंट्री है, मल्टी रीजन है, मल्टी लिंग्विस्टिक है, मल्टीपल कल्चर है, तो कोई भी अपने रिलीजन से छेड़छाड़ नहीं चाहता है, तो इसीलिए यूनिफॉर्म सिविल कोड को इम्प्लीमेंट करना बहुत मुश्किल है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो कि क्या यूनिफॉर्म सिविल कोड होना चाहिए देश में इम्प्लीमेंट, और होना भी चाहिए तो किस तरह से हो सकता है। मेरा तो ये मानना है कि अगर यूनिफॉर्म सिविल कोड को इंडिया में लाना है तो फेज मैनर में लाओ। फेज मैनर में कैसे ला सकते हो, जैसे देखो पहले क्या करो, मैरिज पे लाओ थोड़ी, ठीक है, फिर उसके बाद धीरे धीरे मैरिज के बाद आप डाइवोर्स पे ला सकते हो। ऐसे करो, एक ही बार अगर आप यूनिफॉर्म सिविल कोड लाओगे ना देश में तो बहुत दंगे हो जाने हैं, तो इसलिए यूनिफॉर्म सिविल कोड इंपॉर्टेंट है। आर्टिकल 40 ये रिसेंट न्यूज़ में रहता ही रहता है। 45 कहता है प्रोविजन, इसमें क्या है, अर्ली चाइल्डहुड केयर, बच्चों की केयर के रिलेटेड, और education to children below age of six years, उनके साथ ये डील करता है। 46 ये इंपॉर्टेंट है, promotion of education and economic interest को प्रमोट करना, किसके, शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब्स और अदर वीकर सेक्शन। इसकी हेल्प से ही बाद में एक्ट बनते हैं, नेशनल कमीशन बनी है शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब, और देखो शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब्स को और वीकर सेक्शन को रिजर्वेशन भी दी जाती है। 47 duty of state to raise the level of nutrition को बढ़ाना और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को इम्प्रूव करना, ठीक है, and to improve public health, लोगों की हेल्थ को भी इम्प्रूव करना। 48 deals with organisation of agriculture animal husbandry को ऑर्गेनाइज करना, ठीक है। 48 ए ये इंपॉर्टेंट है, protection and improvement of environment, ये भी पहले नहीं था, forty second amendment I think इसके तहत ऐड किया गया इसको, और सेफ गार्ड करना हमारे फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ को, तो ये बेसिकली इन्वायरमेंट से रिलेटेड है। 49 मॉन्यूमेंट्स को प्रोटेक्ट करना, places and objects of national importance, ये तो बाद में फंडामेंटल ड्यूटी भी है हमारी, हम फंडामेंटल ड्यूटीज में भी पढ़ेंगे, और 49 आर्टिकल्स DPSP भी है, ठीक है। 50 देखो ये देखो ये हमारे पास ना, देखो यहाँ से आपको एक चीज़ समझ आएगी, देखो ये मॉन्यूमेंट्स की protection, places object of national importance, ये एक फंडामेंटल हमारे पास राइट नहीं है, ये मतलब हमारे लिए ये नॉन जस्टिसेबल है। अगर सपोज करो ऐसे आप किसी इंपॉर्टेंस, नेशनल इंपॉर्टेंस की हेरिटेज को ख़राब करते, अगर ये होता कि फंडामेंटल राइट्स जस्टिसेबल होता अगर DPSP, तो आप चले जाते कोर्ट भाई, तो इसलिए इसको अच्छे से प्रोटेक्शन मिलती है। ये नॉन जस्टिसेबल DPSP के होने से नुकसान भी हैं, ठीक है, तो ये आप समझ सकते हो।
आर्टिकल 50 कहता है, ये भी इंपॉर्टेंट है, separation of judiciary from executive. मतलब देखो हमारा एग्जीक्यूटिव का जुडिशरी में रोल नहीं होना चाहिए। एग्जीक्यूटिव मतलब जैसे एग्जीक्यूटिव में आ जाते हैं cabinet minister, mainly prime minister हो गया, होम मिनिस्टर, ये सारे आ जाते हैं कैबिनेट, मतलब जो इंप्लीमेंट करते हैं लॉज को, उसका जुडिशरी में रोल नहीं होना चाहिए। अगर उसका जुडिशरी में रोल होगा तो फिर हम कहाँ जाएंगे? अगर सपोज करो हमें कोई लॉ पसंद नहीं आया, अगर सपोज करो फॉर्म लॉज आए थे, फॉर्म लॉज लोगों को पसंद नहीं आए, ठीक है, अब उनके पास क्या ऑप्शन है? यही ऑप्शन है, वो कोर्ट जा सकते हैं। प्रोटेस्ट तो चलो एक बार वो ख़त्म भी हो सकता है by hook or by crook, but main हमारे पास क्या है कि हम जुडिशरी जा सकते हैं, जुडिशरी इंडिपेंडेंट है, तो जुडिशरी का एग्जीक्यूटिव से अलग होना बहुत ज़रूरी है और ये आर्टिकल 50 में बोला गया। 51 इंपॉर्टेंट, इंटरनेशनल पीस और सिक्योरिटी को हमें प्रमोट करना, तो ये आर्टिकल 51। देखो ये सारे क्या हैं बेसिकली, आपको इनको पढ़ के क्या समझ आया? इनको पढ़ के आपको ये समझ आया ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो ऐसे प्रिंसिपल्स हैं जो फॉलो होने चाहिए हमारे देश को अच्छा बनाने के लिए, ठीक है। इसीलिए कहते हैं कि एक चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर आपको वो बोले क्या DPSP पॉजिटिव कंसेप्ट है या मतलब नेगेटिव कंसेप्ट, तो DPSP पॉजिटिव कंसेप्ट में गिना जाता है और फंडामेंटल राइट नेगेटिव। क्यों? देखो जो DPSP है ना वो स्टेट को काम करने में हेल्प करते हैं, ठीक है, और फंडामेंटल राइट्स उनको काम करने में रोकते हैं। कैसे रोकते हैं? अगर सपोज करो आप कोई अच्छा काम, मतलब कोई स्टेट अच्छा कोई लॉ ला रही है किसी भी चीज़ के रिलेटेड DPSP के अकॉर्डिंग, बट अगर सपोज करो उसे कोई भी फंडामेंटल राइट, जैसे किसी का राइट टू इक्वालिटी, <clears throat> देखो मैं आपको एक चीज़ समझाता हूँ। सपोज करो हमारी जो DPSP, कौन सी वाली DPSP है, जैसे कि <clears throat> इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ नहीं होना चाहिए, वेल्थ इक्वली सब में डिस्ट्रीब्यूट होना चाहिए, जैसे एक पर्सन के पास ज़्यादा वेल्थ नहीं होनी चाहिए, ये वाली DPSP स्टेट क्या करती है, इम्प्लीमेंट करना चाहती है, बट अमीर लोग तो ये चाहेंगे नहीं ये ऐसे इम्प्लीमेंट हो, तो वो क्या करेंगे, वो आर्टिकल 14 को लेके खड़े हो जाएंगे, फंडामेंटल राइट कोर्ट में चल जाएंगे। क्यों? आर्टिकल 40 कहता है इक्वलिटी बिफोर लॉ, लॉ के बराबर तो सब इक्वल है। तो बेसिकली फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो एक नेगेटिव रोल प्ले करते हैं जब भी स्टेट किसी रूल को इम्प्लीमेंट करने में आता है। तो फंडामेंटल राइट्स और DPSP में इतनी बड़ी डिबेट है ना, जितनी बड़ी जितनी नहीं बनती है बीजेपी और कांग्रेस में, ठीक है, इतनी बड़ी डिबेट है। तो ये डिबेट हम कल के लेक्चर में पढ़ेंगे। इसमें मैंने इसलिए इंक्लूड नहीं किया कि आपके लिए ओवरबर्डन हो जाएगा, आपको ये आर्टिकल्स भी तैयार करने और ये भी फैक्ट्स देखने। और हम कल के लेक्चर में अब हम देखेंगे कि क्या बेसिकली फंडामेंटल राइट्स और DPSPs के बीच में क्या कन्फ्लिक्ट है और इस कन्फ्लिक्ट को दूर करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने टाइम टू टाइम क्या कहा और ये जो अमेंडमेंट्स हुई हैं DPSPs में, उन अमेंडमेंट्स के बारे में भी हम पढ़ेंगे। तो DPSPs में एक लेक्चर और आएगा, उसके बाद हम आगे नेक्स्ट फंडामेंटल ड्यूटीज़ के बारे में पढ़ेंगे। आई होप आपको इंडियन पॉलिटी की लेक्चर सीरीज पसंद आ रही होगी।
FREEDOM STRUGGLE पे भी हमने एक सीरीज स्टार्ट कर दी है हिस्ट्री की, JKSSB target batch VLW का भी चल रहा है, ठीक है। करंट पे भी हम रिसेंट वीडियो ला रहे हैं, जो भी साल का करंट होगा हम उस हर एक इंपॉर्टेंट टॉपिक में वीडियो लाएंगे। शॉर्ट्स वीडियोस भी आ रही हैं करंट की। एक फुल फ्लेज प्रिपरेशन आपको इस चैनल में मिल रही है। अगर आप हमारे कंटेंट को पसंद कर रहे हैं तो तभी आप इसको सब्सक्राइब करें और शेयर करें उनको कि जो कॉम्पिटिटिव की प्रिपरेशन करें, क्योंकि आपको भी पता है ये चैनल अभी इनिशिएटिव स्टेट में है। तो ये सिर्फ हमारा चैनल नहीं है, आपको मैंने बोला है इस चैनल का मकसद सिर्फ यही है आपका एग्ज़ाम क्लियर हो, और हमारा भी मकसद यही है कि आपका वो एग्ज़ाम क्लियर, हमारे गोल सेम है। तो हम चाहते हैं कि हमारे चैनल की थोड़ी रीच बढ़े, उन लोगों तक पहुंचे जो भी प्रिपरेशन कर रहे हैं और जिनके पास मनी नहीं है कि वो अफोर्ड कर सकें कोर्सेज, बैच कोर्सेज जो पेड होते हैं, तो इसीलिए हम आपके थ्रू उन तक ये पहुंचाना चाहते हैं। तो this is all for today, thank you so much.